boat का नया earbuds लॉन्च हो चुका है, इसका नाम है boat airdopes 91। मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसे मैंने यहाँ पे अमेज़न से खरीद लिया है बारह सौ रुपए का, लेकिन अब यहाँ पे जो है ये नौ सौ रुपए का मिल रहा है। चलिए जल्दी से बॉक्स ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पे आपको बॉक्स दिखाने से पहले बता दूं, ये वाला जो earbuds है मैंने खुद खरीदा है, तो ये देख सकते हैं ये है इसका बिल। ये है boat airdopes 91 का बॉक्स। यहाँ पे जो है बॉक्स इस बार थोड़ा सा अलग डिजाइन के साथ आता है, हालांकि यहाँ पे earbuds देखने वाली बात है। और यहाँ पे ये earbuds अभी नौ सौ रुपए के मिल रहे हैं, तो उस हिसाब से हम यहाँ पे इसे जज करेंगे। बॉक्स खोलते सबसे पहले आपको यहाँ पे जो है earbuds देखने को मिल जाते हैं और बॉक्स में एक्स्ट्रा ईयर टिप्स और एक यूएसबी टाइप सी केबल दिया है चार्जिंग के लिए। बॉक्स में आपको मिलता है काफी सारा डॉक्यूमेंटेशन, ये एक boat हेड का स्टिकर। तो ये है boat का airdopes 91। यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके का डिजाइन है। यहाँ पे सामने की तरफ boat का लोगो है और यहाँ पे ना एक बढ़िया सा डिजाइन बना हुआ है जो कि काफी अच्छा लग रहा है देखने में। नीचे की तरफ एक यूएसबी टाइप सी पोर्ट है चार्जिंग के लिए और साथ ही में यहाँ पे जो इसका ऊपर का पार्ट है वो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के डिजाइन के साथ आता है। वैसे ओवरऑल यहाँ पे प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी है, काफी अच्छा लग रहा है देखने में। साथ में बता दूं यहाँ पे earbuds जो है वो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के डिजाइन के साथ आते हैं और earbuds भी यहाँ पे प्लास्टिक के बिल्ड क्वालिटी के साथ आते हैं। हालांकि earbuds में यहाँ पे ना ये जो लाइट दिया गया है ये थोड़ा सा अजीब लगता है देखने में, लेकिन जल्दी से इनको पहन करके देखते हैं। ओके, तो काफी ज्यादा कंफर्टेबल लग रहे हैं यार यहाँ पे कानों में और बहुत ही अच्छी फिटिंग भी है इनकी। और साथ ही में कनेक्टिविटी के मामले में इसमें आपको ब्लूटूथ 5.3 मिलता है। इसको Phone के साथ कनेक्ट करना काफी इजी है। सिंपली आपको इसका ढक्कन खोलना है और आपको यहाँ पे ब्लूटूथ ऑन कर लेना है और यहाँ पे नए डिवाइस पे पेयर करना है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा नया earbuds boat airdopes 91। इसको जल्दी से आपको पेयर कर लेना है, बहुत ही ईजी पेयरिंग है। फैक्ट्री से मुझे यहाँ पे 100% बैटरी चार्ज करके दिया गया है। और साथ ही में सेटिंग्स के अंदर चलूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एच डी ऑडियो ए ए सी का कोडेक देखने को मिल जाता है। और साथ ही में इसके earbuds में ना आपको I P x four की रेटिंग मिल जाती है, तो आप इसको जिम में यूज कर सकते हैं और हल्के फुल्के बारिश में भी लेके जा सकते हैं। और अगर आप एक गेमर है तो यहाँ पे आपको एक डेडिकेटेड गेमिंग मोड भी दिया गया है जिसमें आपको 50 एम एस का लो लेटेंसी मिलेगा। तो आप गेम्स जैसे कि BGMI, Call of Duty, Asphalt और भी काफी सारे जो जितने भी गेम्स हैं वो आप यहाँ पे प्ले कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया कम लेटेंसी के अंदर, वो भी इस प्राइस के अंदर इतना कम लेटेंसी मिलना काफी ज्यादा बढ़िया बात है। और इन earbuds में आपको मिल जाता है डुअल माइक्रोफोन। तो चलिए जल्दी से एक माइक टेस्ट कर लेते हैं घर के अंदर और घर के बाहर, जहां पे आपको पता चलेगा कि इसके माइक्रोफोन्स किस तरीके से काम करते हैं।
तो ये है एक कॉलिंग टेस्ट boat Airdopes 91 का। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इन्हें पहना हुआ है और ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं फैन पूरे फुल स्पीड पे चालू रखा है ताकि यहाँ पे पता चले कि किस तरीके से इसका ई एन एक्स टेक्नोलॉजी काम करता है और मेरी आवाज किस तरीके से आ रही है आप यहाँ पे सुन करके डिसाइड कर सकते हैं। बाकी यार अब चलते हैं बाहर और देखते हैं कि भाई बाहर ये किस तरीके से परफॉर्म करता है। और ये है कॉलिंग टेस्ट boat Airdopes 91 का। पीछे आप देख सकते हैं ट्रैफिक अच्छा खासा है और मेरा आवाज किस तरीके से आ रही है आप यहाँ पे सुन सकते हैं। और ओवरऑल यहाँ पे जो है काफी अच्छी क्वालिटी का आपको यहाँ पे।
Mic मिल जाता है ई एन एक्स टेक्नोलॉजी मिल जाती है तो आप यहाँ पे सुनकर भी चेक कर सकते हैं कि किस तरीके की आपको यहाँ पे साउंड क्वालिटी मिल रही है boAt Airdopes 91 में। तो ये है एक बाहर का टेस्ट boAt Airdopes 91 का।
लेकिन बात करें बैटरी बैकअप और चार्जिंग की, तो यहाँ पे ना आपको बैटरी कैपेसिटी जानना काफी जरूरी है। केस में आपको यहाँ पे मिल जाता है 300 हंड्रेड एम एच की बैटरी और बर्ड में मिलता है 40 एम एच बैटरी। तो यहाँ पे जो है केस के अंदर का बैटरी कैपेसिटी मुझे थोड़ा सा कम लगा है, थोड़ा सा और अच्छा बैटरी होना चाहिए था केस के अंदर। लेकिन यहाँ पे boat ने क्लेम किया है कि इसमें आपको 45 आवर्स का बैटरी बैकअप मिलेगा केस के साथ, जो कि इस प्राइस के हिसाब से काफी बेहतरीन है। ये यहाँ पे नौ सौ रुपए का मिल जा रहा है और नौ सौ रुपए में 45 आवर्स की बैटरी बैकअप बहुत ही शानदार है। और साथ ही में इसमें आपको टाइप सी पोर्ट भी मिल जाता है, तो आप अपने Phone के चार्जर से चार्ज कर सकते हैं। लेकिन इसमें साथ ही में आपको फास्ट चार्जिंग भी मिल जाती है, तो अगर आप इसे 10 मिनट चार्ज करोगे तो यहाँ पे आपको 120 मिनट का बैटरी बैकअप मिलेगा, जो कि काफी बेहतरीन चीज है। लेकिन नौ सौ रुपए के अंडर में यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग मिलना ये भी काफी सही चीज है। लेकिन अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज की बात करते हैं, जो कि है यहाँ पे साउंड क्वालिटी। इसमें आपको 10 एम एम के ड्राइवर्स मिल जाते हैं इन earbuds के अंदर, और उस हिसाब से यहाँ पे जो साउंड क्वालिटी है वो अच्छी है, बेस से भरी हुई है। तो अगर आपको बेस वाली साउंड क्वालिटी पसंद आती है तो आप इसके तरफ जा सकते हैं। क्लैरिटी थोड़ी सी कम लगी मुझे, क्लैरिटी थोड़ी और अच्छी हो सकती थी। और क्योंकि यहाँ पे boat का जो टारगेट ऑडियंस है, boat में जो यहाँ boat को जो लोग काफी ज्यादा पसंद करते हैं उनको यहाँ पे ये बेस वाला साउंड क्वालिटी पसंद आता है। इसके कारण से boat भी यहाँ पे इस साउंड क्वालिटी को चेंज नहीं करता है। यहाँ पे बेस लवर्स के लिए ये वाले जो earbuds है वो काफी बेहतरीन होंगे, क्योंकि इसमें बेस काफी अच्छा सुनने को मिल जाता है। लेकिन boat को एक एप्लीकेशन सपोर्ट देना चाहिए था यहाँ पे, जहाँ पे जो है हम जाके साउंड को थोड़ा सा चेंज वगैरह कर सकते हैं। लेकिन यार यहाँ पे ये नौ सौ रुपए के आते हैं और नौ सौ रुपए के earbud से हमें इतना एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। ओवरऑल साउंड क्वालिटी काफी अच्छी है नौ सौ रुपए के हिसाब से, बेस भर के मिल जाता है, क्लैरिटी यहाँ पे हल्की फुल्की है। तो ओवरऑल ये जो earbuds है काफी अच्छे निकल के आते हैं भाई। नौ सौ रुपए में आपको ये boat के earbuds मिल जा रहे हैं इतने सही फीचर्स के साथ, इतने अच्छे साउंड क्वालिटी के साथ, यही सबसे बड़ी बात है। और इसका डिजाइन भी काफी अलग है, boat के बाकी सारे earbuds इस तरीके के डिजाइन के नहीं आते हैं, ये थोड़े से हटके डिजाइन के साथ आते हैं एकदम ही। तो डेफिनेटली आप इस वाले earbuds को कंसिडर कर सकते हैं अगर आपका नौ सौ रुपए का बजट है और आपको एक ऐसा टीडब्ल्यूएस खरीदना है जिसमें आपको ज्यादा फीचर्स नहीं मिलते हैं, एकदम नॉर्मल वाले टीडब्ल्यूएस चाहिए, या फिर आपको किसी को गिफ्ट वगैरह करना है तो उसके लिए काफी ज्यादा बेहतरीन होंगे ये boAt Airdopes 91। ओवरऑल मैं कह सकता हूं कि ये वाले earbuds नौ सौ रुपए के हिसाब से तो काफी बढ़िया निकल के आते हैं। ओवरऑल इतना था इस वीडियो में। अगर आपको ये earbuds बाय करने हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप इसे बाय कर सकते हैं। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।